नमस्कार, स्वागत है आपका Samachar Express में। मैं आपके साथ नेहा वर्मा। जम्मू कश्मीर के युवाओं में अब नया बदलाव देखने को मिल रहा है। वे अब हिंसा नहीं बल्कि विकास का रास्ता चुन रहे हैं। इस बात का उदाहरण है श्रीनगर के गाजी अब्दुल्ला। श्रीनगर के गाजी अब्दुल्ला के पिता एक आतंकवादी थे और साल उन्नीस सौ अट्ठानवे में एक पुलिस मुठभेड़ में मारे गए। लेकिन अब्दुल्ला ने आतंकवाद का रास्ता ना चुनकर देश सेवा का रास्ता चुना। अब्दुल्ला ने कश्मीर एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस की परीक्षा में छियालीसवां रैंक हासिल किया। पिता की मौत के बाद अब्दुल्ला श्रीनगर के बेनीमा स्थित बाल अनाथालय में रहे। वहीं रहकर उन्होंने अपनी पढ़ाई पूरी की। गाजी अब्दुल्ला, जिन्होंने ढाई साल की उम्र में अपने पिता को खो दिया था और एक अनाथालय में पले बढ़े, कश्मीर प्रशासनिक सेवा परीक्षा में छियालीसवां रैंक भी हासिल किया। कश्मीर प्रशासनिक सेवा में छियालीसवां रैंक हासिल करने वाले गाजी अब्दुल्ला के सम्मान में डोडा में दस राष्ट्रीय राइफल्स द्वारा एक कार्यक्रम आयोजित किया गया। गुन्ना के रहने वाले गाजी अब्दुल्ला ने हालातों को मात देकर कश्मीर प्रशासनिक सेवा में छियालीसवां रैंक हासिल किया, जिसके लिए उन्हें सम्मानित किया गया। गाजी अब्दुल्ला एक मारे गए आतंकवादी के बेटे हैं जो गुन्ना के पिछड़े हुए इलाके से आते हैं। उन्होंने श्रीनगर के एक अनाथालय में रहते हुए कठिन हालात में पढ़ाई की। उन्होंने गरीबी, आतंकवाद और संसाधनों की कमी से लड़ते हुए प्रशासनिक सेवा में पद हासिल किया है। गाजी अब्दुल्ला के पिता मोहम्मद अब्दुल्ला हिजबुल का आतंकी था, जिसे सेना ने एक मुठभेड़ में मार गिराया था। मां ने बड़ी मुश्किल से गाजी को पांचवीं तक स्थानीय स्कूल में पढ़ाया। बच्चे की लगन देखकर आंगनवाड़ी में मददगार मां नगीना बेगम ने आतंकवाद के साय से दूर रखकर गाजी को श्रीनगर के बेनीमा में स्थित बाल आश्रम में भेज दिया। गाजी ने बारहवीं तक पढ़ाई श्रीनगर के बाल आश्रम में रहकर पूरी की। श्रीनगर में रहकर कॉलेज में पढ़ना उसके बस में नहीं था। अठारह साल के बाद आश्रम में रहने की इजाजत नहीं थी। काम धंधा भी कोई नहीं था। गाजी ने डोडा लौटने का फैसला किया और डोडा स्थित सरकारी कॉलेज में दाखिला ले लिया। गाजी बताते हैं, मैं कॉलेज में पढ़ता था तो अपना खर्च निकालने के लिए शाम को स्थानीय बच्चों को ट्यूशन पढ़ाने लगा। निजी स्कूलों में भी पढ़ाया। इस तरह से जिंदगी की गाड़ी धीरे धीरे आगे बढ़ने लगी। कॉलेज की पढ़ाई पूरी करने के बाद उन्होंने अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी में दाखिला लिया। वहां से बाटनी में स्नातकोत्तर किया। गाजी आगे बताते हैं कि मैं शुरू से सिविल सर्विस में जाना चाहता था। कॉलेज की पढ़ाई पूरी होने के बाद इसके लिए तैयारी शुरू कर दी। सच पूछो तो मेरी माँ की मेहनत और दुआ का नतीजा है। उनकी मेहनत और दुआओं ने हमेशा मुझे ईमानदारी और सब्र के साथ आगे बढ़ने का हौसला दिया है।
कार्यक्रम में उन सभी युवाओं को बुलाया गया था जो भविष्य में प्रशासनिक अधिकारी बनना चाहते हैं। सभी छात्रों के लिए यह कार्यक्रम प्रेरक और फलदायी साबित हुआ। इस दौरान गाजी अब्दुल्ला ने युवाओं के साथ एक गरीब बच्चे से एक सफल अधिकारी बनने तक के अपने सफर को साझा किया और उन्हें जीवन में सफल होने के लिए प्रेरित किया। कार्यक्रम के दौरान गाजी अब्दुल्ला ने युवाओं से सफलता प्राप्त करने के लिए शिक्षा और कड़ी मेहनत को सबसे अहम बताया। साथ ही उन्होंने डोडा इलाके में हालात को सामान्य करने के लिए भारतीय सेना को भी धन्यवाद दिया, जिससे छात्रों को आगे बढ़ने और अलग-अलग क्षेत्रों में करियर बनाने के लिए नए अवसर मिल सके। कार्यक्रम के अंत में गाजी अब्दुल्ला ने सभी छात्रों के साथ बातचीत की और उनके सवालों का जवाब दिया। बता दें कि गाजी अब्दुल्ला ने अपना जीवन संसाधनों की कमी से जूझते हुए एक अनाथ आश्रम में बिताया। बावजूद इसके उन्होंने अपनी कड़ी मेहनत से किस्मत को हरा दिया। पिता की मौत के बाद गाजी का बचपन श्रीनगर के बेनीमा में एक अनाथालय में बीता। उसके बाद गाजी पढ़ाई में बहुत अच्छे थे। उन्होंने कक्षा 10 में टॉप किया। कक्षा 12 के बाद खर्च चलाने के लिए उन्होंने ट्यूशन पढ़ानी शुरू की। गाजी ने एएमयू में पोस्ट ग्रेजुएशन में डिग्री हासिल की और अब कश्मीर प्रशासनिक सेवा परीक्षा में 46वां रैंक हासिल किया।
गाज़ी अब्दुल्ला।
काजी जी, आज यहाँ पे कौन सा फंक्शन था, कहाँ पे आए थे आप, इसके बारे में थोड़ा सा हमें बताएं।
ये आर्मी टेन आर आर की तरफ से फंक्शन था जो डोडा डिस्ट्रिक्ट में हुआ था, जो कि हर किसी के एस ऑफिसर के लिए हो रहा है जो जिसने रिसेंटली एग्ज़ाम क्रैक किया है। तो आज मेरे रिलेटेड ये फंक्शन था, तो मैं यहाँ पे आ गया था डिस्ट्रिक्ट में, डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर्स में।
तो किस तरह से आप मतलब ये जो अभी आपको मोटिवेट करने हैं बच्चों को, इंटरेक्ट किया उनके साथ, तो क्या किस तरह की बातचीत हुई, क्या?
ऑब्वियसली ये एक प्लेटफार्म होता है जहाँ पे आप आ, सबसे पहले स्टूडेंट्स की ग्रीवेंसेस सुनते हैं, तो बहुत आ, अच्छा एक्सपीरियंस रहा। यूजुअली जो स्टूडेंट्स थे उनका कंसर्न मेंटल हेल्थ के रिलेटेड था, डिप्रेशन के रिलेटेड था, टाइम मैनेजमेंट के रिलेटेड था, और ख़ासकर उनका ये था कि how can we crack it like you did, कि बिना किसी कोचिंग के यहाँ से पीजी चल रही थी, तो how can we we crack it. तो ऑब्वियसली उनको जो आंसर्स मिले I think they were very convinced और एक अच्छा सेशन रहा यहाँ पे।
तो कितना अच्छा लगता है जब इस तरह के स्टेज मिलते हैं आपको?
ऑब्वियसली बहुत अच्छा फील होता है, आप एक एक्सपीरियंस करते हैं, एक फर्स्ट फर्स्ट टाइम एक्सपीरियंस आपका होता है जहाँ पे आप इवन कि स्टूडेंट्स के के बारे में ही सुनते हैं, उनको आप मोटिवेट करते हैं कुछ अच्छा काम करने के लिए, तो बहुत अच्छा एक्सपीरियंस रहता है इन शॉर्ट।
ऐसे ही लेटेस्ट खबरें पाने के लिए बेल आइकन को क्लिक कर हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।
JBD Banquets लाए हैं Incredible Marriage Palace Rajgharana and the finest banquet hall Jyoti Garden. World class catering, centrally air conditioned, lush green lawns, state of the art lighting.
A perfect venue for wedding, launching and parties. Rajgharana and Jyoti Garden at JBD Banquets Enterprise.